गेहूं की बुआई 1 नवंबर से 30 दिसंबर तक बहुत से किसान भाई करते हैं, तो कुछ किसान भाई नवंबर में ही बुआई का कार्य पूरा निपटा लेते हैं, लेकिन बहुत से किसान भाई ऐसे हैं जो गन्ने की कटाई करने के बाद गेहूं की बुआई करते हैं, तब तक लेट हो चुका होता है। तो ऐसे समय में हमको कुछ ऐसी प्रजातियों का ही चयन करना चाहिए जो लेट बुआई के योग्य हों, क्योंकि समय पर बुआई की जाने वाली प्रजातियों को यदि हम देर से बुआई कर देते हैं तो उनसे काफ़ी अधिक उत्पादन कम मिलता है। यानी प्रति एकड़ की बात की जाए तो लगभग दो से चार कुंतल तक प्रति एकड़ हमारा उत्पादन कम हो जाता है। तो इसलिए हमको यदि लेट बुआई करना है तो हमें कुछ ऐसी प्रजातियों का चयन करना है जो हमको लेट बुआई करके भी अच्छा उत्पादन मिल सके। तो चलिए दोस्तों, आज हम इसी क्रम में बात करने वाले हैं, लेकिन उसके पहले दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि यदि आप लेट बुआई करते हैं तो ये ज़रूर ध्यान रखें कि जो प्रजातियां जिस समय बुआई के योग्य हैं उन्हीं प्रजातियों का चयन करें। यदि कोई किसान या किसी दुकानदार के बहकावे में आप आ करके और जो है पहले बुआई की जाने वाली प्रजातियों की बुआई कर देते हैं सस्ते के चक्कर में या किसी अन्य चक्कर में, तो उनसे आपको काफ़ी अधिक नुकसान हो जाएगा। इसलिए दोस्तों आपसे अनुरोध है कि जो लेट प्रजातियां हैं उन्हीं का समय के अनुसार अपने अनुसार किस्म का चयन करें और उसके बाद ही बुआई करें। बुआई करने के पहले एक बात का दोस्तों और ध्यान देना है, पर्याप्त नमी खेत में होना ज़रूरी है। उसके साथ साथ बीज और भूमि शोधन करके ही बुआई करें, जिससे आपके खेत में किसी भी प्रकार के रोग या कीट ना लगें और आप अच्छा उत्पादन ले सकें। तो चलिए दोस्तों, ये जो लेट प्रजाति वाली कुछ किस्मों का हमने चयन किया है उसके बारे में आपको बता देते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों एक किस्म है एच डी तीस छियासी। यदि आप इसकी बुआई करना चाहते हैं तो इसकी बुआई आप एक नवंबर से और पाँच दिसंबर तक कर सकते हैं। यदि आप इस समय के बीच में इसकी बुआई करेंगे तो आपको प्रति एकड़ बाईस कुंतल से लगा करके तेईस कुंतल तक उत्पादन मिल जाएगा। बहुत अच्छी प्रजाति है, आप इसका चयन निश्चिंत होकर कर सकते हैं और समय पर यदि पाँच नवंबर पाँच दिसंबर तक बुआई कर देते हैं तो आपको अच्छा उत्पादन मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों जो दूसरी किस्म है वो पी बी डब्ल्यू पाँच सौ पचास है। ये भी बहुत अच्छी किस्म है। इसकी भी बुआई आप पंद्रह नवंबर से पच्चीस दिसंबर तक कर सकते हैं। यदि आपने अभी तक बुआई नहीं की है तो ये प्रजाति आपके लिए बहुत अच्छी है और ये भी प्रजाति आपको बीस से बाईस कुंतल प्रति एकड़ उत्पादन दे सकती है। इसके अतिरिक्त दोस्तों जो अगली किस्म हमने लिया है वो एच डी अट्ठाईस इक्यावन है। ये भी प्रजाति पंद्रह नवंबर से और पच्चीस दिसंबर तक बुआई की जा सकती है। इसका भी उत्पादन आपको बीस से बाईस कुंतल तक मिल जाएगा। तो ये भी प्रजाति जो है इसकी लेट बुआई आप करके अच्छा उत्पादन ले सकते हैं।
इसके बाद दोस्तों जो अगली किस्म हमने ली है वो PBW 226 है। काफ़ी किसान इसकी बुआई करते हैं, जो लेट बुआई की जाने वाली एक अच्छी किस्म मानी गई है और 25 दिसंबर तक इसकी भी बुआई आप कर सकते हैं और ये भी उत्पादन आपको 18 से 20 कुंतल तक प्रति एकड़ दे देती है। इसके अतिरिक्त किसान दोस्तों 15 नवंबर से और 15 दिसंबर तक यदि आप बुआई करना चाहते हैं तो PBW 502 एक अच्छी प्रजाति है। बहुत अच्छी रोटियां भी इसकी बनती हैं और उत्पादन भी काफ़ी अच्छा मिलता है। कई सालों तक हमने इसकी बुआई की है। इसकी यदि आप समय पर बुआई करते हैं, यानी 15 नवंबर से यदि 5 दिसंबर तक बुआई कर देते हैं तो आपको 20 से 22 कुंतल तक उत्पादन मिल जाएगा। यदि आप 20 दिसंबर तक इसकी बुआई कर देते हैं तो आपको लगभग 20 कुंतल तक प्रति एकड़ उत्पादन मिल जाएगा। अच्छा और मोटा लंबा दाना है, काफ़ी ठीक ठाक प्रजाति है, आप इसकी भी बुआई समय पर कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों जो एक प्रजाति है जो काफ़ी लेट बुआई की जा सकती है और काफ़ी किसान भाई इस प्रजाति को पसंद भी कर रहे हैं, इसका नाम है PBW373। तो ये प्रजाति जो है आप 15 नवंबर से 25 दिसंबर तक आसानी से कर सकते हैं। लेट प्रजाति में काफ़ी अच्छा उत्पादन देने वाली है, आपको 20 कुंतल से 22 कुंतल तक एक एकड़ में उत्पादन मिल जाएगा और इसकी रोटियां भी अच्छी होती हैं, खाने में भी ये अच्छी प्रजाति है। काफ़ी किसान हमारे क्षेत्र में इस प्रजाति को पसंद भी करते हैं। इसके बाद दोस्तों जो अगली प्रजाति हमने ली है वो HD 2285 है। ये भी बहुत अच्छी प्रजाति है, इसकी 20 दिसंबर तक बुआई कर सकते हैं। 18 कुंतल प्रति एकड़ आप इससे भी उत्पादन ले सकते हैं। तो दोस्तों इसमें से आप अपने समय के अनुसार जिस समय बुआई करना चाहते हैं इस किस्मों में से कोई एक प्रजाति का चयन करके बुआई कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा उत्पादन देने वाली सभी किस्में हैं। किसान दोस्तों ऐसी अच्छी अच्छी जानकारी के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए और ऑल नोटिफिकेशन भी कर दीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर दूसरे किसानों तक भी कर दें, जिससे जो किसान भाई अभी गेहूं की नहीं बुआई किया है वो भी बुआई कर सकें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।